Do you want to get rich as a student? बहुत ही सिंपल मंत्रा है, focus on your studies, get a job and be rich. <laughs> यही चीज बोलते हैं लोग, और मैं इस चीज के बारे में यहाँ पे बात नहीं करने वाला हूँ। इनफैक्ट मैं ये भी नहीं बोलने वाला हूँ कि आप राइटिंग कर लो, ग्राफिक डिजाइनिंग कर लो, एडिटिंग कर लो, अमीर बन जाओगे। नहीं, वो चीज ऐसे काम नहीं करती है। कुछ ऐसी चीजें हैं जो नॉर्मली लोग नहीं करते और अगर आप करेंगे तो आप अपने आप को लेवल अप कर पाएंगे, और वो चीज होने वाली कुछ ऐसी अमेजिंग चीजें जानने के बाद में जो मैं यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो तैयार हो जाइए कुछ ऐसे अमेजिंग नॉलेज बॉम्ब्स के लिए जो आपकी जिंदगी को पॉजिटिव तरीके से बदल देगा। स्किल नंबर वन, एंटरप्रेन्योर, एंट्रे, क्या बोलते हैं इसको, एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट, जिसका मेरे हिसाब से सीधा सीधा लेना देना है बड़ी सोच रखने से।
Entrepreneurial.
ये एक सोचने का तरीका है जहां नॉर्मली लोगों को ऑब्स्टेकल्स नजर आते हैं, प्रॉब्लम्स नजर आती है, वहां पे आप सॉल्यूशन और अपॉर्चुनिटीज ढूंढते हैं, अपने आप को प्रोएक्टिव रखना सीखते हैं, क्रिएटिव रखना सीखते हैं। ये चीज रातों रात नहीं आने वाली है। आपको ये चीज करने के लिए you can always look into different kind of businesses, उनकी प्रॉब्लम्स को, और आप अपने आप से ये सवाल पूछ सकते हैं कि how can I do it better. इतना ध्यान रखिए कि किसी भी चीज में, कुछ भी काम में सक्सेस पाने के लिए it is not the idea which does all the magic, it is the execution. और जब एग्जीक्यूशन की बात कर ही रहे हैं तो फटाफट से लाइक करना एग्जीक्यूट कर दो ताकि हमारे इस वीडियो पे 1000 लाइक्स हो जाएंगे and you will see something magical coming है। बाकी सब्सक्राइब भी कर ही लेना। स्किल नंबर 2, नेटवर्किंग। नहीं, मैं आपको यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूं कि अपनी गली में बाहर निकलो, दोस्त बनाओ, उनके साथ में खेलो and that is networking for you. हाँ, वो चीज भी करनी चाहिए, but that is more of entertainment and having fun and less of networking. मेरा यहाँ पे मतलब है वैल्यूएबल नेटवर्क्स है, ऐसे लोगों से कनेक्ट करना जो आपको जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें ग्रो करने के लिए हेल्प कर पाएंगे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ऐसे लोग जो ऑलरेडी वो काम कर रहे हैं। और इतना ध्यान रखना नेटवर्किंग के पूरे के पूरे माया जाल में कि it is all about give and take. अगर आप सिर्फ टेक वाले इंटेंशन से जाएंगे तो आपका ज्यादा टाइम तक भला नहीं होने वाला है। People will actually kick you out. और ऑफकोर्स मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है कि नेटवर्किंग करने के लिए देयर आर डिफरेंट चैनल्स। अगर आप चाहें तो ऑनलाइन नेटवर्किंग कर सकते हैं, ऑफलाइन नेटवर्किंग कर सकते हैं। मेक श्योर लिमिटेड लोगों से कीजिए, वैल्यूएबल लोगों से कीजिए एंड कीप इट हेल्दी। तीसरी स्किल है कम्युनिकेशन। बहुत ही ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप बोल नहीं पाएंगे तो आपको कोई चीज मिल नहीं पाएगी। If you can't explain it, you can't sell it. अब ये चाहे आपकी डे टू डे लाइफ में हो या फिर कोई पर्टिकुलर काम करवाने के लिए हो। अगर आप नेटवर्किंग की भी बात करें तो communication is very very important in networking as well, क्योंकि किसी को हाय हेलो कर देना, स्माइल कर देना इज नॉट कम्युनिकेशन। अगर आप अच्छे से कन्वे नहीं कर पाएंगे, सही क्वेश्चंस नहीं पूछ पाएंगे तो डेफिनेटली कुछ नहीं होने वाला। और ये चीज प्रैक्टिस करना डेफिनेटली रातों रात नहीं होने वाला है। आपको करना पड़ेगा ऑलमोस्ट हर एक दिन काफी सारे महीनों और सालों तक, ताकि आप एक सही तरीके से अपने शब्दों को बयां कर पाएंगे। और ये चीज मैं इसलिए बोल रहा हूं कि एज अ student आपको इन चीजों की जरूरत है, क्योंकि वही एक ऐसा टाइम है जहां से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो by the time you'll be reaching maybe say an age of 28-30, you will actually have all these things perfectly fine. और यही ऐसी चीजें हैं जो आपको बाकी आपके दोस्तों से अलग बनाने वाली हैं। और लाइफ में कुछ भी काम करोगे, चाहे ऑनलाइन करो, एज अ फ्रीलांसर करो, कोई बिजनेस करो, कुछ भी करो, हर एक चीज में these will be very very helpful. बस इतना ध्यान रखना कि आपके और सक्सेस के बीच में जो एक चीज है वो है आप। आप इन चीजों पे काम कर लो and success is all yours. बाकी that's it in this video. जाने के लिए लाइक जरूर कर देना, subscribe for more similar amazing videos.